हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में दिल से स्वागत करता हूं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो आज मॉर्निंग न्यूज़ में मैं आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट खबरें लेकर आया हूं। इससे पहले आपको बता देता हूं, अगर आप घर बैठे ऑनलाइन पढ़ाना चाहते हैं तो आप ज़रूर मुझसे कांटेक्ट करें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा कांटेक्ट नंबर है। अगर आप अनअकैडमी पर पढ़ाना चाहते हैं, कुछ नहीं करना, सिंपल पेज लेके ए फोर साइज सीट लेके आराम से उस पर टॉपिक लिखना है, अपना मैटर लिखना है और अनअकैडमी की ऐप में वो फोटो जाके समझाना है। आधार कार्ड, पैन कार्ड दोनों आपके पास होने चाहिए। अगर नहीं है तो आप पढ़ा नहीं सकते, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो साथियों, इसके बाद बात करते हैं, एक चौंकाने वाली चौंकाने वाली अभी खबर आ रही है कि दिल्ली के अंदर 77% जो गेस्ट टीचर हैं वो मिनिमम जो क्राइटेरिया होता है उनका, उसे भी क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं। मतलब दिल्ली के अंदर 77% जो गेस्ट टीचर्स हैं वो जो पासिंग क्राइटेरिया होता है उनका, उसे भी क्वालिफाई नहीं कर पाए। इससे अब समझ आने वाली बात है, आप अगर समझे कि जो एजुकेशन सिस्टम है वो कैसे सुधर सकता है। आप समझे बात को, एजुकेशन सिस्टम कैसे सुधर सकता है। एक तरफ तो गवर्नमेंट बात करती है कि एजुकेशन सिस्टम सुधारा जाए, दूसरी तरफ जो गेस्ट टीचर्स हैं उन पे गवर्नमेंट इतनी मेहरबान हो रही है कि आप देख पा रहे होंगे। तो वो टीचर्स अभी मिनिमम जो क्वालिफाइंग क्राइटेरिया है वो मतलब पास नहीं कर पा रहे हैं, तो इससे हम एक अच्छे एजुकेशन सिस्टम की उम्मीद नहीं कर सकते। तो गवर्नमेंट पर इस समस्या पर जरूर विचार करना चाहिए, क्योंकि राजधानी के अंदर भी ऐसा अगर हो रहा है तो ये गलत है। इसके बाद मैंने आपको बताया था कि हरियाणा के अंदर जो गेस्ट टीचर्स हैं उनको परमानेंट होने की जो बात है वो गवर्नमेंट कर चुकी है और बिल भी पास हो चुका है। और अगर हम बात करें, अगर गवर्नमेंट को बिना एस्टेट क्वालिफाइड टीचर्स चाहिए तो वो गलत है, या तो एस्टेट आप हटा दीजिए सभी के लिए। अब गेस्ट टीचर्स हैं जो, उनमें काफी ऐसे हैं, काफी क्या मतलब मोस्टली ऐसे हैं जिनका एस्टेट अभी तक क्वालिफाई नहीं हुआ है। काफी चांसेस मिलने के बावजूद भी उनका एस्टेट क्वालिफाई नहीं हुआ है, लेकिन गवर्नमेंट उन पे इतना मेहरबान हो रही है, तो ये कहीं ना कहीं एक गलत चीज है। तो साथियों, ये काफी गलत चीजें हैं जो गवर्नमेंट कर रही है। गवर्नमेंट को जरूर इस पर विचार करना चाहिए। और New recruitment में मैं ये नहीं कह रहा कि उनको नुकसान दिया जाए, उनको कुछ बेनिफिट दिया जाए। New recruitment आए तो उनको कुछ बेनिफिट दिया जाए।
लेकिन जो अभी ये चल रहा है बहुत गलत है। आप समझ सकते हैं 77% से ज़्यादा जो टीचर्स हैं जो रेगुलर वहां पे पढ़ा रहे हैं वो ही मिनिमम जो क्वालिफाइंग क्राइटेरिया वो क्वालिफाई नहीं कर पा रहे। मतलब मिनिमम कट ऑफ तो दूर की बात है, मिनिमम पे वो पहुंच नहीं पा रहे हैं। जैसे मान के चलो कट ऑफ गई है 80 पे, 80 पे कट ऑफ गई है और वो ओबीसी से हैं तो वो 70 मार्क्स भी नहीं लेके आ पा रहे हैं। 35 35 वो क्राइटेरिया है, वो ही क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं। तो कट ऑफ तो बहुत दूर की बात है। और जैसा अभी आपने देखा कट ऑफ कितनी हाई गई है, तो उसके हिसाब से अगर आप देखें तो वो क्वालिफाइंग क्राइटेरिया 60, 70, 80 मार्क्स भी लेके नहीं आ पा रहे हैं। तो गवर्नमेंट से यही रिक्वेस्ट है कि इस समस्या पर जरूर विचार किया जाए जिससे एजुकेशन सिस्टम बहुत अच्छा जाए। तो साथियों ये उम्मीद है आपको कैसा लगा। आप अगर मेरी बात से सहमत हैं तो लाइक जरूर करें, बहुत अच्छा लगता है, और कमेंट करके जरूर बताएं, क्योंकि अगर आप हमारे साथ होंगे तो जरूर इस समस्या पर विचार किया जाएगा। तो good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।